हेलो फ्रेंड्स, वैश्विक महामारी के दौर में IIT JAM Counseling ने एक बड़ा Announcement किया है। जो जनरल कैटेगरी के ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के थे, जिनका मिनिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया था कि आपके ग्रेजुएशन में 55% परसेंटेज होने चाहिए, उनका जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया था वो हटा दिया है। आपको किसी भी परसेंटेज की रिक्वायरमेंट नहीं है कि इतने कंपलसरी है, जितने भी हैं आपके बीएससी में, ग्रेजुएशन में, तो आप IIT JAM Counseling को पार्टिसिपेट कर सकते हो, आईआईटी में एडमिशन ले सकते हो। और यही एससी एसटी का जो 50% का था क्राइटेरिया वो हटा दिया स्टूडेंट से। इसका मतलब आपके बीएससी में कितने भी परसेंटेज है स्टूडेंट्स, आप बिल्कुल काउंसलिंग को पार्टिसिपेट कर, कर सकते हो। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट थे जो काउंसलिंग को पार्टिसिपेट नहीं कर रहे थे क्योंकि उनके परसेंटेज थे जो फाइनल के वो 55 या फिर 50 नहीं थे अकॉर्डिंग टू कैटेगरी। या फिर बहुत सारे स्टूडेंट डर रहे थे कि सर हमारा फाइनल ईयर है, इस बार हमारे इतने परसेंटेज 55% परसेंटेज आएंगे या नहीं आएंगे, या एस सी एस टी के 50% आएंगे या नहीं आएंगे, क्योंकि इस बार फाइनल ईयर वाले स्टूडेंट है या सेकंड ईयर वाले, उनका कोई पढ़ाई नहीं हुई अच्छे से, कॉलेज वगैरह कोचिंग वगैरह सब बंद थी, तो इस कंडीशन में परसेंटेज बनना भी एक बहुत मुश्किल है। और तो आप स्टूडेंट्स इसको देखते हुए IIT JAM Counseling team ने इसका फॉर्म सबमिट करने का लास्ट डेट 31 मई कर दिया है। 31 मई तक आप फॉर्म सबमिट कर सकते हो। यानी जो स्टूडेंट्स एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की वजह से IIT JAM Counseling को पार्टिसिपेट नहीं कर रहे थे, वो स्टूडेंट्स भी अब पार्टिसिपेट कर सकते हैं और 31 मई तक आप अपने एडमिशन के लिए फॉर्म सबमिट कर सकते हो IIT JAM के लिए जॉब्स पोर्टल पर। या फिर बहुत सारे स्टूडेंट का डिफेक्ट आ रहा था फॉर्म में, तो स्टूडेंट्स आपके पास डिफेक्ट को ठीक करने के लिए भी आपके पास पर्याप्त समय है। 31 मई तक आप अपने डिफेक्ट को भी ठीक कर सकते हो। जो भी आपके डिफेक्ट आ रहा है डॉक्यूमेंट्स को लेकर या किसी भी कारण से डिफेक्ट है उसको ठीक कर सकते हो स्टूडेंट से। बहुत सारे स्टूडेंट का ये भी सवाल था क्या सर इस बार परसेंटेज का जो क्राइटेरिया वो हटा दिया तो क्या इस बार क्लोजिंग रैंक है वो डिक्रीज होगी? स्टूडेंट्स क्लोजिंग रैंक पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, क्योंकि जिन स्टूडेंट्स के जिन्होंने पहले ही ग्रेजुएशन कर ली है और उनके 55% से कम थे या 50% से कम थे, उन्होंने तो IIT JAM को एग्जाम ही नहीं दिया क्योंकि उनको पता था कि ये मिनिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, वो पहले ही एप्लीकेशन फॉर्म में शो कर रखा था। और जो फाइनल ईयर के स्टूडेंट हैं उनका, उनका रिजल्ट तो अभी आने वाला नहीं है, उनका तो काउंसलिंग कंप्लीट होने के बाद में आएगा सितंबर अक्टूबर तक, तब तक उसे कट ऑफ पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि जिनका रिजल्ट जो अपेयरिंग में है वो तो काउंसलिंग पार्टिसिपेट करेंगे, उनकी जो रैंक है उनके अकॉर्डिंग उनको कोई ना कोई कॉलेज तो मिलेगा स्टूडेंट्स, अगर वो उस कट ऑफ में आते हैं तो उसमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा स्टूडेंट्स। आप निश्चित रहो। अगर प्लीज़ स्टूडेंट्स चैनल पर नए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। बहुत सारे स्टूडेंट ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है स्टूडेंट्स। और इस वीडियो को स्टूडेंट जितना ज़्यादा हो सके प्लीज़ आप शेयर कीजिए। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि वो स्टूडेंट्स जिन्होंने अभी तक फॉर्म सबमिट नहीं किया है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को की वजह से, ताकि वो भी अपने करियर को संवार सके, अपने।